हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो काजल की किचन। तो फ्रेंड्स देखिए, जब हम पहली बार गर्भ अवस्था धारण करते हैं तो हमको जो है अपने बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा चिंता रहती है कि गर्भावस्था के दौरान हम कैसे सोएं, लेफ्ट हैंड साइड सोएं या फिर राइट हैंड साइड सोएं या फिर पीठ के बल सोएं, हम कौन सी पोजीशन में सोएं जिसके कारण जो है बच्चे को कोई भी तकलीफ़ ना हो। और ऊपर से आपने एक बात और सुनी होगी बहुत ज़्यादा कि आप नींद से कैसे पता लगा सकते हो कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो लड़का है। फ्रेंड्स, ये बात भी मैं इसमें आपको बताऊंगी कि कहाँ तक ये बात बिल्कुल सच है और मैं कौन सी साइड पे सोना पसंद करती थी ये भी बताऊंगी जब मुझे बेबी बॉय हुआ था। तो मेरी कुछ ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिनको बेबी बॉय हुआ है और उनके सिम्टम्स जो हैं वो किस करवट सोया करती थी मैं आपको इस वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। तो फ्रेंड देखिए, वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और अभी तक किसी ने काजल की किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना ताकि आपको प्रेगनेंसी की सारी इन्फॉर्मेशन जो है टाइम टू टाइम मिलती रहे जब भी मैं वीडियो डालूँ। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड देखिए, आपने बहुत सारी महिलाओं को देखा होगा, कोई महिलाएं जो है ना इतनी बड़ी गलती कर जाती है सोते टाइम कि उससे जो है आपके बच्चे को सांस भी नहीं आती है। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल सच है कि बच्चे को सांस लेने में भी दिक्कत हो जाती है, मतलब कि बच्चे को आप बोलोगे कि बच्चा गर्भ के अंदर सांस नहीं लेता है, तो वही मतलब है मेरा कि जब उसको पूरा न्यूट्रिशन जो आपके प्लेसेंटा के थ्रू जाता है तो उसको बिल्कुल भी ऑक्सीजन नहीं मिलती है आपके इन गलत तरीकों से सोने से। तो फ्रेंड, वो सही तरीके कौन से आपको इस वीडियो में मैं ज़रूर बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए हुए ज़रूर देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आप लोगों के लिए। तो फ्रेंड देखिए, अगर आप लेफ्ट हैंड अगर आप राइट हैंड साइड सोते हो तो उससे क्या होता है कि आपके के बच्चे को जो है ना, आपके बच्चे को दबाव पड़ता है। जब राइट हैंड साइड सोते हो तो डॉक्टर भी जो है ना मना करते हैं कि आपको जो है राइट हैंड साइड बिल्कुल भी नहीं सोना है। नहीं सोने का मतलब ये है कि आपको अपनी पोजीशन जो है बदलते रहनी है। कोई कोई महिला ये बोलती है कि लेफ्ट हैंड साइड सोना चाहिए, मगर मैं आपको बता दूं कि अगर आपने राइट हैंड करवट ली है तो उसके 15-20 मिनट बाद जो है आपको लेफ्ट हैंड करवट ज़रूर लेनी है। देखिए, इससे क्या होगा ना कि जब आप राइट हैंड साइड सोते हो तो उससे बच्चे को जो भी न्यूट्रिशन चीज़ चाहिए होती है बच्चे का, जो आपके प्लेसेंटा के थ्रू जो ब्लड फ्लो जा रहा होता है वो भी नहीं जा पाता है, और जो भी बच्चे को ऑक्सीजन और जो भी कुछ चाहिए होता है आपके शरीर से बच्चे को वो पर्याप्त मात्रा में नहीं जाता है। तो इसलिए जो है आपको डॉक्टर ही मना करते हैं कि आपको जो है राइट हैंड साइड की करवट लेके नहीं सोना चाहिए। और फ्रेंड देखिए किसी किसी महिला को ये आदत होती है कि वो कमर के बल सोती है, मतलब कि बिल्कुल सीधा कोई सोता है तो उससे क्या होता है आप लोगों को पता ही होगा कि आपके गर्भाशय का जो दबाव है पूरा वो आपकी रीढ़ की हड्डी पे पड़ता है, मतलब कि बैकबोन पे पड़ता है, जिसके कारण आपने देखा भी होगा जब आप सो के उठते हो सुबह के टाइम पे कि आपके कमर में दर्द होता है। तो वो दर्द इसलिए होता है क्योंकि आपका गर्भाशय का जो दबाव है पूरा वो आपकी रीढ़ की हड्डी पे पड़ रहा है, जिसके कारण आपको बहुत ज़्यादा कमर में कॉम्प्लिकेशन भी आते हैं। और आप डॉक्टर से पूछते भी हो कि मैं क्यों कैस, ऐसे कैसे सो, तो देखिए थोड़ा सा तकिया लगा के जो है आप सो सकते हो, बट इसको भी आपको करवट बदल देनी चाहिए। इसके बाद है फ्रेंड, अगर आप लेफ्ट हैंड साइड सोते हो तो डॉक्टर भी इसको बिल्कुल सेफ एंड बहुत ही अच्छी पोजीशन मानते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड सोने से जो है बच्चे को पर्याप्त मात्रा में खून का जो फ्लो होता है वो भी बहुत अच्छे से मिलता है और जो भी बच्चे को न्यूट्रिशन चीज़ चाहिए होती है तो लेफ्ट हैंड साइड सोने से बहुत ही अच्छी मात्रा में जो है आपके बच्चे को चीज़ें जाती है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि लेफ्ट हैंड साइड सोने से जो भी आपकी पाचन क्रिया है, जो भी आपने रात को खाना खाया होता है वो डाइजेस्ट भी बहुत अच्छे से होता है और आपको अच्छी नींद आती है। तो फ्रेंड ये होता है कि आपको कौन सी करवट सोनी चाहिए कौन सी नहीं। और मैं आपको बताऊं फ्रेंड्स कि बहुत सारी महिलाओं का ये डाउट भी है कि लेफ्ट हैंड साइड सोने पे या फिर राइट हैंड साइड सोने पे लड़का होता है लड़की होता है। तो फ्रेंड देखिए ये बिल्कुल भी मैं नहीं बता सकती कि लड़का होता है लड़की होती है, बट ये मैं ज़रूर मानती हूँ कि मुझे सोना जो है ना लेफ़्ट हैंड साइड मुझे सोना बहुत अच्छा लगता था, तो मुझे बहुत कंफर्टेबल लगता था लेफ़्ट हैंड साइड सोने में ही। तो मुझको जो है लेफ़्ट हैंड साइड में सोती थी तो मुझको बेबी बॉय हुआ था। तो ये लक्षण किसी के ऊपर तो सटीक बैठेगा, किसी का नहीं बैठेगा। और ये भी नहीं है फ्रेंड कि अगर आप लेफ़्ट हैंड साइड नहीं सो रहे हो, मतलब कि राइट हैंड साइड सो रहे हो तो आपको बेटा नहीं हो सकता। तो फ्रेंड देखिए मेरी बहुत सारी ऐसे सब्सक्राइबर हैं जो लेफ़्ट हैंड साइड सोना पसंद करती थी और उनको जो है बेबी बॉय हुआ है। तो फ्रेंड देखिए ये लक्षण जो है ना किसी के ऊपर सही बैठेंगे, किसी के ऊपर नहीं बैठेंगे। और बहुत सारी महिलाओं को ये परेशानी होती है कि मैम हमको जो है ना रात को नींद नहीं आती। Pregnancy के अंदर जब आपका आठवां और नौवां महीना चल जाता है तो आपको जो है उठने में, बैठने में, लेटने में बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं कि जब भी आपको सोना है ना तो आप अपने पैरों के, दोनों पैरों के बीच में जो है तकिया लेकर के सोइए। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही एक पोजीशन दिखाई थी जैसे कि वो लेडीज़ सो रही है। मैं भी जो है एक बीच में तकिया लगा के पैरों के अंदर सोती थी ताकि बच्चे को कोई भी दिक्कत ना आए। और कोई कोई महिला कैसे सोती है ना तो वो लेफ्ट हैंड साइड सोती है, ना वो राइट हैंड साइड सोती है, ना वो पेट के बल सोती है, ना ही वो पीठ के बल सोती है। कुछ ऐसी पोजीशन होती है जब वो लेफ्ट हैंड साइड सोती है ना तो कुछ ऐसी पोजीशन होती है जिससे उनके दबाव जो है पेट के ऊपर पड़ता है। बहुत सी महिलाओं को आपने देखा होगा आधी अधूरी सी सोती हैं वो कुछ महिलाएं।
तो आपको ऐसे भी नहीं सोना है। इससे क्या होगा कि बच्चे का कोई भी शरीर जो है वो दब सकता है और बच्चे को जो है बहुत ज़्यादा गर्भ के अंदर परेशानी होती है। आपकी एक गलती, सोने की गलती जो है ना आपकी, वो आपको सुधारनी चाहिए और अपने pregnancy को एक हैप्पी और हेल्दी pregnancy बनानी चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स ये छोटी छोटी ऐसी बातें होती है जो हमको नहीं कोई बताता है और बड़ी, इतनी बड़ी बात ये हो जाती है आफ्टर डिलीवरी या फिर बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन ऐसे हो जाते हैं। देखिए pregnancy का जो दौर होता है ना, वहाँ पर एक भी कदम अपने आप से रखना ना बहुत ही मुश्किल होता है। हर बात जो है ना डॉक्टर से हमें पूछनी पड़ती है कि क्या चीज़ करना है, क्या चीज़ नहीं करना है। मगर डॉक्टर भी ये जो थोड़ी अपनी मैच्योर वाली बातें होती है, डॉक्टर इन चीज़ों को नहीं ज़्यादा बताते हैं कि आपको कैसे सोना है, कैसे नहीं सोना है। तो इसलिए जो है मैंने ये वीडियो बनाई है। तो फ्रेंड देखिए, बहुत सी महिला को रात को नींद भी नहीं आती है, तो वो नींद आने के लिए आपको क्या करना है कि दूध के अंदर हल्दी डाल के पका करके अच्छे से एक चुटकी हल्दी दूध के अंदर डाल करके पका के अच्छे से आपको रात को पी के सोना है। दूध पीने से जो है ना, देखो आपको कैल्शियम की कमी भी पूरी हो जाएगी। बच्चे को जो भी कैल्शियम चाहिए होता है, बच्चे की रीढ़ की हड्डी बन रही होती है, बच्चे के दांत बन रहे होते हैं, बच्चे की हड्डियाँ मजबूत होती है, तो बच्चे के लिए तो सेफ होता ही है, मगर आपको दूध पीने से बहुत ही अच्छी और गहरी नींद आती है फ्रेंड। तो आपको जो है बार बार जो है अगर आप सो रहे हो ना, तो आपको करवटों को बदलते रहना है ताकि आपकी जो बॉडी का पूरा टेम्परेचर है ना, तो वो बिल्कुल फ्लेक्सिबल हो सके, तो कोई भी आपको और आपके बच्चे को दिक्कत नहीं होगी। और अगर आपको तब भी रात को नींद नहीं आ रही है ना, तो फ्रेंड देखिए कोई स्टोरी बुक पढ़िए जिससे आपको थोड़ा सा ज्ञान मिले। आप बच्चे की कोई बुक पढ़िए, कोई मैगज़ीन ऐसी पढ़िए जिससे आपकी नॉलेज जो है वो बढ़े। क्योंकि आप बेफालतू की बातों में लगे रहते हो, मोबाइल के अंदर लगे रहते हो, लैपटॉप्स में लगे रहते हो, तो इससे क्या होता है कि आपकी नींद उड़ती है। अगर आप कुछ ज्ञान की बातें सीखना चाहते हो ना, तो आप कुछ ऐसी अपनी बुक्स को रखिए अपने पास जो आप पढ़ करके आराम से रिलैक्स होके और रात को सो सको। आपको बहुत ही अच्छी नींद आएगी अगर आप कोई बुक्स को पढ़ते हो। और उसके बाद फ्रेंड ये बात है कि अगर आपको नींद नहीं आ रही है ना, तो आप अपने तलवे की मालिश कीजिए सरसों के तेल से। जब आप सरसों के तेल से मालिश करते हो तो बहुत ही अच्छी नींद आएगी आपको रात को। तो फ्रेंड ये कुछ ऐसी बात है जो मुझे आपको बतानी थी और आपकी pregnancy के लिए ये बहुत ही ज़रूरी थी। तो फ्रेंड ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करके सब्सक्राइब मेरे बटन को ज़रूर दबाना फ्रेंड। और मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, जो मेरा सेकंड चैनल है वो है बेबी केयर, तो वहाँ पर मैं बच्चों के रिगार्डिंग जो है वीडियो डालती रहती हूँ। फ्रेंड्स अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है या फिर आप पहली बार माँ बनी हो और अगर आप माँ बन भी चुकी हैं तो भी वो आपके लिए जो है चैनल बहुत ही अच्छा है। तो उम्मीद करूँगी आपने उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया होगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए, एंजॉय कीजिए अपनी pregnancy को। धन्यवाद, bye bye, take care, love you all. मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही।